मुनशीर एक सुवार सुधा सागर जी महराज के पावन चरनर पावन धरा पर पड़ते ही भक्तों का सालाब उमर पड़ा मुनशीरी के दर्शन पाने के लिए भक्त ब्याकुल नजर आए मुनशीर 108 सुधा सागर जी महाराज के दर्शन पाकर भक्त अपने आपको धन्न समझ रहे थे मुनशीर 108 सुधा सागर जी महाराज के पावन चन आगे बढ़ रहे थे भक्त ब्याकुलता के साथ उत्सा के साथ आरती उतार रहे थे चन बनना कर रहे थे आज सिर्वाद घ्रन कर रहे थे बरसों से महामुनी का इंतिजार भक्त कर रहे थे महामुनी के स्वागत के लिए भक्त पलक भावले बिच्छा कर खड़े हुए थे महामुनी के दर्सन पाकर भक्त अपने आपको धन्न समझ रहे थे हैं यह सुचना मिली तो समाज के अंदर अलास के लिए दोड़ गई और करीब 15 दिन से हम विशेज रूप से तैयारी कर रहे थे जगे जगे तुरन दवार बनाए गए हैं सदर से लेके के अंदिन तक तुरह द्वाल लगाए गए जगे जगे रंगों नी लगाई गई गई है अज हमारी नगती मैं सदाखागर जी पुरी राज पधारे हैं तो बड़े घुट समसारा है पता ने कितने पावन मौका मानते हैं सिया बहुत बहुत जाता जैसे दीपावली बड़ाई जाती है वैसे ही कुछ यह आया है आज हमारे दिन मामुनी की एक जलग पाकर चणन बनना कर भक्तों का उत्सार देखते ही बनता था ऐसा लगता था मानों बरसों की मुराग पूरी होगी हो हर कोई मुनीश्री सुदा सागर जी महाराज के दरसन करना चाता था एक जलग पाना चाता था जगे जगे आरती उतारी गई सभी ने शर्ण बनना की और धरम लाब कामाया जिस तरीके से दरसन को सैलाव उम्डा उससे इतना साफ हो जाता है कि लोग मुनीश्री सुदा करजी महाराज के लिए कितने उताबले थे कितने बेचेन थे कि एक जलक मुनिश्री की मिल जाए जिससे वो धन्ने हो जाए अपने साथ एक दुबे के साथ राकिश कनौजिया सीनियूस आगरा